तो है गैस मेरा नाम हर्शिरोई और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल तो गैस आज की वीडियो में हमारे पास में यह एक और्थोपेटिक हीट वैल्ट जो कि अगर हमारे कमर में या किसी और बोडी पार्ट में पेन होता है तो इसकी वंद्स से हम उसे सेख पाते है तो आज की वीडियो में हम इसे ओपन करके देखने वाले है कि इसके अंदर क्या कुछ हमें देखने को मिलता है तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं तो सबसे पहले हम देखेंगे कि इसके अंदर मिलता है हमें एक हीट वैल्ट जो कि हमारा में प्रड़क्ट है और maximum temperature हम कर सकते हैं 80 degree celsius तक और गाइस यह हमारा main product जो कि है heat belt जिसके बारे में कि आप कुछ details इंस्ट्रक्शन्स पढ़ सकते हैं यह 30 और 45 watt पर चलती है maximum temperature है इसका 80 degree celsius तो गाइस यह है इसका main plug लगाने की जहां से हम पावर देते हैं और यह गरम होती है तो गाइस चलिए अब इसे हम काट के देख लेते हैं कि इसके नदर में क्या तो देखने को मिलता है कर दो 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 तो गाइस हमने इसे काट लिया है और चलिए अब इसके अंदर देखते हैं क्या है तो गाइस देखें इसके अंदर एक कुछ फॉम जैसी चीज दिख लिए है इसके अंदर हम देखेंगे तो हमें कुछ वायर्स दिखेंगी जो की है हमारी एलिमेंट है जो की हीटिंग करता है तो चलिए अब इसे पूरी तरह से खोल देते हैं और देखते हैं कि इसके अंदर कैसी वायर है और क्या वायर है तो गाइस देखी हमने से पूरी तरह से खोल दिया है और देखी इसके अंदर है एक बहुत ही लंबी वायर जो की हमारा में हीटिंग एलिमेंट तो गाइस आप यह देख सकते हैं कि इसके अंदर है विल्कुल ही पतली सी वायर जिसकी मदद से की हीट होती है यह बैड़ फूरी तरह से गाइस यह इतनी पतली वायर है कि अगर हम इसे थोड़ा हवी खीचेंगे तो यह तूट जाएगी और मुड़ भी सकती है इसलिए इसके इस्ट्रक्शन में भी लिखा हुए है कि हमें इसे ज्यादा मोर ना तोर नहीं है ताकि इसकी वायर ना फूट जाए तो इसका कनेक्शन तूट गया तो यह गरम नहीं हो पाएगी तो गाइज यही थी हमार हमें प्रुट्ट अलब देख लेते हैं इसका कॉंप्रोलर जिसकी मंद सब्सक्राइब हम ठेड़ा को कंट्रोल कर सकते हैं कम हैं अजादा कर सकते हैं इसके पीछे भी कुस इंट्रक्शन और वार्निंग्स लिए हैं आप उसे भी पढ़ सकते हैं इसके पीछे हमें चार नट दिये गया है तो चलिए उन्हें खोल लेते हैं तो वैस जैसे कि आप सब भी देख सकते हैं हमने इसे खोल दिया है तो चलिए अब इसके अंदर देखते हैं कि क्या है इसके अंदर तो इसके अंदर दे रहे हैं हमें एक सर्किट बोर्ड तो चलिए इस इतार को हटा कर भी देख लेते हैं कि पीछे की तरफ से एक ऐसा कुछ तो इसके पीछे हमें कुछ ज्जादा कुछ देखने को तो नहीं मिलता है इसके पीछे हमें देखने को मिलते हैं यह थो कि इसका अधर कर सकते हैं तो देखी जैसे हम इसे कुमाते हैं तो यह temperature कम्या जादा होने लगता है दीए जैसे हम इसे ऊपर नीचे करते हैं तो temperature 1,2 या 3 होने लगता है तो काफी बड़ी है mechanism दे रहा है इसके अंदर का temperature कम जादा करने के लिए और इसके बाद है हमारे पास में ये एक circuit board जिसके अंदर के हमें एक LED light दिलती है और ये कुछ connections दिलते हैं और ये इस silver सा area जो आपको दीख रहा है इसके ओपर हम जब उसे slide करते हैं temperature control वाले को तो इसका temperature कम्या जादा हो जाता है तो guys ये थी हमारी आज की वीडियो और आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर देना शेर कर देना चैनल लोग कर देना सबस्क्राइब और मिलते हैं जल्दी नेक्स वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई थैंकियो सो मच पर वाचिंग दा वीडियो